नमस्कार दोस्तों, बाबा आयुर्वेदा में आप सभी का स्वागत है।
और आज की वीडियो मेरी उन लोगों के लिए है जिनको धात गिरती है, शीघ्र पतन की समस्या है, स्वप्न दोष होता है, वीर्य में शुक्राणु की कमी है।
क्योंकि आज की वीडियो में आपको एक ऐसा नुस्खा बताऊंगा जिससे आपकी ये सारी समस्याएं जल्दी समाप्त हो जाएगी।
वीडियो में जिस वनौषधि को आप देख रहे हैं इसका नाम है शंखावली। इसे शंख पुष्पी के नाम से भी जाना जाता है। ये चार प्रकार की होती है, ये वाली नीली वाली है।
सुबह का समय है इसलिए इसमें अभी फूल नहीं खिले है, परंतु ये फूल नीले होते हैं इसलिए इसे नीली शंखपुष्पी के नाम से जाना जाता है।
इस समय यह पहाड़ों में आपको आसानी से मिल जाएगी। आपको नुस्खे के लिए क्या करना है, इस पौधे को जड़ से उखाड़ लेना है
और इस तरीके से इसकी जड़ को अलग कर लेना है। इन पत्तियों को आपको फेंकना नहीं है। इसके बारे में भी एक बहुत ही अच्छा नुस्खा आपको जल्दी बताऊंगा। इस जड़ को आपको धो करके अच्छे से सुखा लेना है, दोनों ही चीज़ों को सुखा लेना। फिलहाल मैं आपको ये नुस्खा मात्र जड़ के बारे में बता रहा हूँ।
जड़ को धोने और सुखाने के बाद उसको अच्छे से खरल में पीस लेना है। खरल में पीसने के बाद उसे कपड़ छान कर लेना है। कपड़ छान करने के बाद उसका वजन करना है और बराबर मात्रा में उसमें पिसी हुई धागे वाली मिश्री मिला लेनी है। वाली मिश्री उस चूर्ण में मिलाते ही आपकी औषधि तैयार हो जाएगी। फिर उस औषधि को एयर टाइट कांच के बर्तन में रख दे। जिनको धात पड़ती है, शीघ्र पतन हो, स्वपन दोष हो,
वो इसके चूर्ण की एक चम्मच की मात्रा रात को सोने से पहले और सुबह निवाए मुंह गर्म दूध के साथ ले।
खाने में पौष्टिक आहार का सेवन करें, मांस, मछली, मदिरा और गुटखा वगैरह का सेवन कतई ना करें। तो दोस्तों ये थी धात, शीघ्र पतन, स्वपन दोष का नुस्खा। वीडियो आपको कैसे लगी, नुस्खा आपको कैसा लगा, वीडियो में कमेंट करके ज़रूर बताएं।